Happy Valentine's Day to all. तो आज है वेलेंटाइंस डे, एक प्यार वाला दिन। तो प्यार वाले दिन की शुरुआत करते हैं अपने तो प्यार वाले दिन की शुरुआत करते हैं बहुत ही लाजवाब रोज़ मिल्क केक से, या फिर आप इसे रोज़ ट्रेस लैशेस केक भी कह सकते हैं, जो कि इसे कहते हैं, पर आप नॉर्मल भाषा में इसे रोज़ केक कह सकते हैं। ये बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है और सुपर सॉफ्ट होता है, माउथ मेल्टिंग होता है और आपको खा के इसे मज़ा आ जाने वाला है। तो अपने लव्ड वंस के लिए आज तो इसे बनाना बनता है। तो चलिए बनाते हैं रोज़ मिल्क केक या फिर रोज़ ट्रेस लैशेस केक। इसके लिए आपको एक बाउल में लेना है एक कप दही और इसमें डाल देना है हाफ टी स्पून बेकिंग सोडा और इसे रेस्ट करने देना है पाँच मिनट के लिए। इसके बाद इसको आपको बीट करना है विस्क से थोड़ी देर के लिए, जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। अब इसमें डालेंगे हाफ कप ऑयल। तो ये फ्लेवरलेस ऑयल होना चाहिए, मतलब इसमें कोई फ्लेवर ना हो। और अब इसमें डाल दिया है मैंने आधा कप से थोड़ी सी कम कैस्टर शुगर, यानी कि बारीक वाली चीनी। अब इसमें हम डालेंगे रोज़ शरबत। आप कोई भी रोज़ शरबत डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने दो से तीन टेबल स्पून रोज़ शरबत डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर दिया है। और अब छलनी से हम मैदे को छान लेंगे। तो यहाँ पर एक कप मैदा मैंने डाल दिया है और हाफ टी स्पून से थोड़ा सा ज़्यादा मैंने बेकिंग पाउडर डाल के अच्छे से छान लिया है और बैटर के साथ अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें हम फूड कलर डालेंगे, ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो डालिए, बट डालिएगा तो कलर अच्छा सा आएगा ना। तो इसमें मैंने डाला है थोड़ा सा रेड फूड कलर, अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब हम इसे एक बेकिंग पैन में ट्रांसफ़र कर लेंगे। पहले इसे ग्रीस कर लीजिएगा या फिर इसमें बटर पेपर बिछा के तभी आप इसमें ट्रांसफ़र कीजिएगा। और इसको आपको बेक करना है 20 से 25 मिनट के लिए 180 डिग्री पे। अवन में भी बेक कर सकते हैं और कढ़ाई में भी बेक कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर इसके लिए एक मिल्क बनाना है जो इसके साथ हम सर्व करते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कप दूध ले लिया है, ये ठंडा दूध है। इसमें हम डालेंगे आधा कप से थोड़ा सा कम कंडेंस्ड मिल्क और आधा कप इसमें क्रीम डालेंगे। ये फ्रेश क्रीम है, आप मलाई भी ले सकते हैं फ्रेश वाली। अब थोड़ा सा रोज़ शरबत डालेंगे इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पर दो से तीन टेबल स्पून डाल के अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब ये रोज़ मिल्क हमारा तैयार हो चुका है। इसे सर्विंग के टाइम पे हम सर्व करेंगे। ये हमारा केक बेक होकर तैयार है। इसे हम थोड़ा-थोड़ा पोक करेंगे किसी भी टूथपिक से या फिर इस तरीके की जो स्क्यूअर्स आते हैं उससे आप पोक कर लीजिए। और इसमें आपको मिल्क को डालना है जिससे कि अंदर तक इसमें एब्जॉर्ब हो जाए ये मिल्क। इससे काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और अंदर से एकदम सुपर सॉफ्ट बनता है आपका केक। तो बहुत ही लाजवाब लगता है। इसको थोड़ी देर के लिए ठंडा होने देंगे, फ्रिज में रख देंगे। और अब यहाँ पर मैंने एक कप क्रीम ली है, विप्ड क्रीम। इसको हम विप कर लेंगे जब तक इसमें स्टिफ पीक्स ना आ जाए इस तरीके से। जब आप इसे इन्वर्ट करके यानी उल्टा करके देखें तो बिल्कुल अच्छे से बीट हो जानी चाहिए, गिरनी नहीं चाहिए। बस अब ये केक ठंडा हो गया है, इसके ऊपर हम विप्ड क्रीम को लगा देंगे, लेवल कर लेंगे अच्छे से।
और ऊपर से हम गार्निश करेंगे पिस्ता से, कटे हुए पिस्ता और गुलाब की पंखुड़ियों से, क्योंकि गुलाब का केक है तो, और थोड़े से पिस्ता की कतरन से। बस इसे थोड़ा सा फ्रिज में रख के ठंडा कर लेंगे और इसे पीसेस में काट लेंगे और इसे सर्व करेंगे अपने लव्ड वंस को। तो है ना मज़ेदार, बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है ये केक, बहुत ही सुंदर दिखता है ये केक और साथ साथ बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस लगता है। साथ में आप इसको सर्व कीजिए रोज़ मिल्क से जो अभी हमने बनाया था। तो लग रहा है ना बहुत ही सुंदर और बहुत ही ज़्यादा टेम्पटिंग। तो एक बार ट्राई करना तो बनता है। तो मैंने इसे सर्व कर दिया है ये रोज़ मिल्क से जो हमने बनाया था अभी। देख रहे हैं ना कितना टेम्पटिंग लग रहा है। एक बार किसी को आपने खिला दिया ना आज के दिन तो वो आपका दीवाना हो जाएगा। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को और मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।